Hello guys, this is Ritu and welcome to teaching and learning. आज की हमारी वीडियो जो है वो B.Ed के Assignment से रिलेटेड है, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा गाइस, वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहने वाली है। इससे पहले भी हमने B.Ed के Assignment से रिलेटेड कुछ वीडियो बनाई हुई हैं जिनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। जिन्होंने अभी तक नहीं देखी है वो जाकर देख सकते हैं और अपनी फाइल्स और असाइनमेंट्स को प्रिपेयर कर सकते हैं। आज की हमारी वीडियो जो है वो Nai Talim यानी कि Work Education के Assignment से रिलेटेड है, तो वीडियो को देखकर आप अपने इस Assignment को अच्छे से प्रिपेयर कर सकते हैं और, अ, टाइम से उसको रेडी कर सकते हैं। तो चलिए गाइस, अब हम वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं।
ये हमारा Work Education का Assignment है guys, analysis of right to education 2009 in relation to Nai Talim. ठीक है, इसके बाद ये इंडेक्स आ गया। हम क्या-क्या इस Assignment में कवर करेंगे, शिक्षा का अधिकार 2009 की मीनिंग, फिर उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स, फिर उसके लिमिटेशंस, उसके बाद Nai Talim के संबंध में शिक्षा का अधिकार, तो उसमें लिखेंगे हम बेसिक शिक्षा का अर्थ, उसके उद्देश्य, उसके बाद लिखेंगे Nai Talim और शिक्षा के अधिकार के बीच में रिलेशन, जैसा कि हमारे Assignment के टॉपिक में हमने देखा था। ठीक है गाइज, हमें ना सारे ही Assignment गाइज 8 से 10 पेज में फिनिश करने होते हैं, क्योंकि ये 10-10 मार्क्स के होते हैं, ज़्यादा मार्क्स के नहीं होते हैं। ये हमारी जो बुक है वो बाद में लगाई थी, आ, करिकुलम में, हमारे सिलेबस में बाद में ऐड हुई थी, इसलिए हमें इसकी फाइल नहीं मिली थी, तो इसे ऐसे लूज पेपर में बनाना पड़ा था।
होप करती हूँ गाइज मेरी वीडियो के थ्रू आप लोगों को अपने असाइनमेंट्स को बनाने में काफ़ी हेल्प मिल रही होगी। और वीडियो अच्छी लगी हो गाइज तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को हिट कर लीजिएगा, जिससे कि आपको आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम से मिल जाएगा। क्योंकि गाइज इस चैनल पर मैं आपके लिए B.Ed से रिलेटेड फाइल्स और असाइनमेंट्स को लेकर आती रहती हूँ, जिससे कि आपका B.Ed का जो वर्कलोड है वो थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो चलिए गाइज आज की वीडियो यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए bye and thank you for the watching this video.